आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, तो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है substances used for bringing down temperature in high fever are called. तो हमसे क्वेश्चन ये पूछा गया है कि ऐसी सब्सटेंसेस जो कि हमारे बॉडी टेम्परेचर को क्या करती हैं, लोअर डाउन कर देती हैं, अगर किसी के बुखार है तो उसे कम कर देती है बॉडी टेम्परेचर को, तो उन सब्सटेंसेस को हम क्या कहते हैं। तो सबसे पहले पायरेटिक्स क्या होती हैं? पायरेटिक्स वो होती हैं जो कि हमारे बॉडी टेम्परेचर को क्या करती हैं, बढ़ाती हैं। इनका क्या काम होता है, बॉडी टेम्परेचर को इंक्रीज करना। ये हमारे बॉडी के टेम्परेचर को इंक्रीज करती हैं। फिर एंटीबायोटिक्स क्या होती हैं? एंटीबायोटिक्स वो होती हैं जो कि हमारे बॉडी के टेम्परेचर को कम करती हैं। अगर हमें फीवर है किसी भी तरह का, बहुत ज़्यादा हाई फीवर है, तो क्या होता है, ये हमारे बॉडी टेम्परेचर को कम करती है इन केस ऑफ फीवर। फिर एंटीबायोटिक्स की बात करें तो एंटीबायोटिक्स जो होते हैं इनका इस्तेमाल किया जाता है किसी भी तरह के इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए, यानी कि they are use for treating infections, क्योंकि इनका नाम ही है एंटी या बायोटिक। एंटी यानी वो मेडिसिन जो कि किल करती हैं और बायोटिक यानी बैक्टीरिया को, तो ट्रीट इन्फेक्शंस के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर एंटीसेप्टिक्स का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? एंटी यानी जो खत्म करती हैं, सेप्टिक्स यानी किसी भी तरह के इन्फेक्शन को। अब ये इन्फेक्शन दूसरा इन्फेक्शन है, ये वाला जो इन्फेक्शन होता है ये किस वजह से होता है, बायो या फिर लिविंग थिंग से, यानी कि जो लिविंग बैक्टीरिया होते हैं हमारे, उनसे ये इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरिया। और ये जो इन्फेक्शन होता है एंटीसेप्टिक वाला, ये जो ट्रीट इन्फेक्शन होता है, ये किस वजह से हो सकता है? ये किसी भी वजह से हो सकता है जो कि नॉन लिविंग हो, जैसे कि हो गया हमारा किसी भी तरह की चोट हो गई तो चोट में इन्फेक्शन ना हो तो उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और या फिर जैसे लोहा लग गया तो लोहा अगर लग जाता है तो उसकी जगह इसको इस्तेमाल किया जाता है साफ करने के लिए, ताकि गंदगी से इन्फेक्शन ना हो या फिर जर्म्स इसके ऊपर ना आए, जर्म्स इसके ऊपर पनपने ना पाए, इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं एंटीसेप्टिक्स का। तो हमें, हमने ऑप्शन में क्या दिया गया था, ऑप्शन नंबर वन है पायरेटिक्स जो बॉडी टेम्परेचर बढ़ाती है, एंटीबायोटिक्स जो बॉडी टेम्परेचर घटाती है फीवर के केस में, एंटीबायोटिक्स जो इन्फेक्शन को ट्रीट करती हैं जो कि बैक्टीरिया से होता है, और एंटीसेप्टिक्स जो इन्फेक्शन को ट्रीट करती हैं जो कि नॉन लिविंग थिंग से होता है। तो हमारा जो जो हम एंटीसेप्टिक्स होती है वो बैक्टीरिया से बचाती हैं। तो substances used for bringing down temperature in high fever are called antipyretic drugs, यानी कि हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाता है वो क्या होता है, एंटीपायरेटिक्स, क्योंकि एंटीपायरेटिक ड्रग्स जो होती हैं वो बॉडी के टेम्परेचर को कम करके फीवर को रिड्यूस करती हैं। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।